बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज बनाते हैं chicken curry एक बिल्कुल नए और डिफरेंट स्टाइल से और इसका एक ऐसा ट्रिक जो आपको पहले कभी किसी ने नहीं बताया होगा, वो मैं आपसे शेयर करती हूँ। एक किलो chicken बनाने के लिए सबसे पहले आपने क्या करना है, एक प्याज लेना है दरमियाने या बड़े साइज़ का और चंद लहसुन की जवे, वो पहले आपने पानी में बॉईल करने हैं। हल्की आंच पर प्याज और लहसुन अच्छी तरह उबल जाएंगे तकरीबन आधे घंटे में। उसके बाद आपने प्याज और लहसुन को ग्राइंड कर लेना है। फिर आपने डाल देना है आधा टीस्पून हल्दी, एक टीस्पून नमक हस्ब ज़ायका, एक टीस्पून सुरख मिर्च और one and half teaspoon coriander powder और वन टीस्पून गरम मसाला पिसा हुआ। पाँच मिनट मसाले भूनने के बाद टमाटर भून लें और फिर डाल दें आप उसमें chicken. Chicken को थोड़ा सा भून लेंगे, फिर हम आधा घंटा chicken को ढक के पकाएंगे। अब हम chicken को अच्छी तरह से भूनेंगे ताकि कच्चे गोश्त की स्मेल चली जाए। अब तकरीबन 10 मिनट तक chicken को इसी तरह से बग़ैर ढके भूनें। जब chicken को ढक कर पकाएंगे गलाने के लिए तो उसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना। देखिए कि मैंने बिल्कुल पानी नहीं डाला, chicken अपना ही पानी काफ़ी छोड़ देता है और उसी में ही गलेगा। अब हमारा chicken तकरीबन गल चुका है, मीडियम आंच पर आधा घंटा लगा है और ये बड़ा ही ज़बरदस्त बना और बड़ा ही डिलीशियस। सहरी में पराठों के साथ एंजॉय करें। अब ये देखें, ये है फाइनल लुक और सहरी में एंजॉय करें पराठों के साथ और फीडबैक ज़रूर दें।